सच्ची बात तो यह है कि जब हम अपने जीवन को समझ लेते हैं, अपने जीवन को कर्तव्य को समझ लेते हैं, तो बात पूरी बन जाती है। और कई बार मैं लोगों को देखता हूँ, हमारे जवानों को, जब वो अपने लक्ष्य को निर्धारित कर लेते हैं, सपने लेते हैं, सपने बड़े लेते हैं और लक्ष्य को निर्धारित करते हैं। मैंने उनको पहुँचते हुए भी देखा है, गरीबों के बच्चों को ऊंचाइयों को छूते हुए देखा है। बात गरीब या अमीर की नहीं है, बात अपने लक्ष्य की है। हमारी जवानी का ये लक्ष्य हो। स्पिरिचुअलिटी ये नहीं कहती है कि मंदिर चले जाओ, तिलक लगाओ, घंटी बजाओ, वो भी एक स्पिरिचुअलिटी का, धर्म का एक भाग है। लेकिन स्पिरिचुअलिटी कहती है कि अपने जीवन को सेट करो, ये बहुत ज़रूरी है। अपनी एक लाइन सेट करो। घिसी पिटी लकीरों पर चलना तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन अपनी एक लकीर बनाओ, प्रोजेक्ट करो, खुद बड़े बड़े प्रोजेक्ट करो, फिर खुद को भी प्रोजेक्ट करो, लेकिन ये भी ध्यान रखो कि मैं भी एक प्रोजेक्ट हूँ, मैं खुद भी एक प्रोजेक्ट हूँ। और youth is the time to create something, to be something. And if you want to be something, if you want to be somewhere, you have to do something. Nothing comes out of nothing. मैं तो ये मानता हूँ। इसलिए ये टाइम हमको मिला है, ये टाइम मिला है, इस टाइम को हम लोग उपयोग करें, इस टाइम को हम लोग समझें, जानें। सिचुएशन आएंगी, लेकिन उस सिचुएशन को क्रिटिसाइज ना करें, उस सिचुएशन को क्रिटिसाइज ना करते हुए creative बने। We can be the news, not only the breaking news, you can be the making news. ये बहुत जरूरी है। You have to be bold, you have to be, कहते हैं ना, जब व्यक्ति बोल्ड होता है तो संसार उसके सामने झुकता है। You have to be bold, you have to be seen, you have to be confident, you have to be positive, you have to be strong. That all comes through spirituality. इसलिए स्पिरिचुअलिटी को हम उसके अर्थ को समझें, उसकी मीनिंग को समझें। स्पिरिचुअलिटी आपको empower करती है कि you are the power, if you feel the power you can feel the power in others. इसलिए ये बहुत जरूरी है कि आप लोग इस बात को आगे समझें और अपने इस जो अपने भीतर है, मेरा टाइम, मेरा टैलेंट, मेरी टेक्नोलॉजी, मेरी टेनासिटी, ये समाज के काम में आए और समाज के काम में आए। समाज के काम की दिशा देने के लिए स्पिरिचुअलिटी आपको भीतर से दिशा देती है, दिल से जोड़ती है।